हेलो फ्रेंड्स, मैं deepak sahu, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel cgpsc handwritten notes में। आज हम छत्तीसगढ़ के आधुनिक इतिहास में अगला टॉपिक छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश शासन के बारे में देख रहे हैं। पिछला वीडियो हमारा सूबा शासन व्यवस्था पे था, आज का वीडियो छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश शासन देख रहे हैं। वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि नोट्स में केवल उन्हीं बातों का उल्लेख किया जाता है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है, और वीडियो में पूरी उसकी पृष्ठभूमि के बारे में भी बताया जाता है। तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। टॉपिक है छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश शासन। देखेंगे कि 1818 ईस्वी में तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, जिसमें अप्पा साहेब बुरी तरह पराजित हो गए थे। यह जो युद्ध हुआ था वह नागपुर के सीताबड़ी में हुआ था, जिसमें अप्पा साहेब को सहायक संधि स्वीकार करनी पड़ी थी। इस समझौते के तहत यह व्यवस्था किया गया था कि जब तक रघुजी तृतीय वयस्क नहीं हो जाते तब तक ब्रिटिश के अधीन सत्ता का संचालन करेंगे। इसी क्रम में आप देखेंगे कि 1818 ईस्वी में छत्तीसगढ़ प्रथम बार ब्रिटिश आधिपत्य में आया था। ब्रिटिश शासन अधीन मराठा अर्थात 1818 से 1830 के मध्य था। कारण क्या था? तो रघुजी तृतीय का अल्पायु होना। इसकी पृष्ठभूमि के बारे में देख लिए हैं। इसी क्रम में देखेंगे कि नागपुर के कमिश्नर लॉर्ड क्लाउड नियुक्त हुए तथा नागपुर के अधीन आने वाले अधीक्षकों के माध्यम से सत्ता का संचालन किया जाना तय हुआ था। इसी क्रम में देखेंगे कि रघुजी तृतीय के वयस्क होने तक नागपुर सहित छत्तीसगढ़ का शासन ब्रिटिश संरक्षण में चला गया। इस संरक्षण काल में रेजिडेंट जेनकिंस को नागपुर राज्य का संरक्षण नियुक्त किया गया था। नागपुर राज्य के अधीनस्थ भूभाग छत्तीसगढ़ का प्रशासन संचालन करने के लिए ब्रिटिश अधीक्षकों की नियुक्ति की गई थी। अर्थात 1818 ईस्वी से 1830 ईस्वी तक का काल ब्रिटिश संरक्षण का काल माना जाता है। इस समयावधि में छत्तीसगढ़ में अनेक प्रशासन हुए, जिन्होंने कैप्टन एडमंड 1818 तक शासन किए, कैप्टन एगेन्यू 1818 से 1825 तक शासन किए, कैप्टन हंटर 1825 में शासन किए, कैप्टन सैंडिस 1825 से 1828 तक शासन किए, और कैप्टन विल्किंसन इन्होंने 1828 में ही शासन किए, और अंतिम कैप्टन क्रॉफर्ड ने 1828 से 1830 तक ब्रिटिश अधीक्षक के रूप में कार्यकाल देखा।
पहले देखते हैं एडमंड के प्रशासन काल के बारे में। इनका कार्यकाल था 1818। नागपुर स्थित अंग्रेज रेजिडेंट जेनकिंस ने सर्वप्रथम कैप्टन एडमंड को छत्तीसगढ़ का प्रशासनिक अधीक्षक नियुक्त किया था। छत्तीसगढ़ का प्रशासन यादवराव दिवाकर ने एडमंड को हाथों सौंपा था। इन्होंने अपनी राजधानी रतनपुर को बनाया। इनके शासनकाल में 1818 में डोंगरगढ़ के जमींदार का विद्रोह हुआ, जिसे खैरागढ़ के जमींदार के सहयोग से एडमंड ने उनसे कुचल डाला, समाप्त कर दिया। अगला शासक हुए कैप्टन एगेन्यू, अर्थात ब्रिटिश अधीक्षक जो हुए कैप्टन एगेन्यू। इनका कार्यकाल था 1818 से 1825। मिस्टर एगेन्यू एक योग्य, कुशल व प्रतिभा संपन्न अनुभवी व्यक्ति थे। मिस्टर एगेन्यू द्वारा किए गए अत्यंत महत्वपूर्ण कार्यों की विवेचना इस प्रकार से की जाती है। पहला, इन्होंने छत्तीसगढ़ की राजधानी परिवर्तन की, अर्थात छत्तीसगढ़ के शासन का दायित्व ग्रहण करने के पश्चात मिस्टर एगेन्यू ने सर्वप्रथम 1818 में रतनपुर से रायपुर अपनी राजधानी बनाया और छत्तीसगढ़ के केंद्र में होने के साथ साथ तत्कालीन समय में महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। कौन? तो रायपुर। फिर देखेंगे कि रायपुर 1818 ईस्वी में ब्रिटिश अधीक्षक का मुख्यालय एवं छत्तीसगढ़ की राजधानी बनाई गई। दूसरा, इन्होंने प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन किया। छत्तीसगढ़ की राजधानी परिवर्तन के बाद मिस्टर एगेन्यू ने दूसरा महत्वपूर्ण कार्य किया, छत्तीसगढ़ के प्रशासन का पुनर्गठन। इसमें देखेंगे कि इन्होंने 27 परगनों को 8 परगनों में सीमित कर दिया, जिसमें सबसे बड़ा परगना रायपुर था और सबसे छोटा परगना राजहरा था, जिसमें नौवां परगना बनाया गया था जो नवीनतम परगना बालोद बना। ये था उसका प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन। नौ परगने इस प्रकार हैं: रतनपुर, राजहरा, खरौद, नवागढ़, धमधा, दुर्ग, रायपुर, धमतरी और नवीनतम बालोद। फिर देखेंगे कि मिस्टर जेनकिंस की छत्तीसगढ़ यात्रा इन्हीं के कार्यकाल में हुई थी, जिसमें देखेंगे कि मिस्टर एगेन्यू के काल में छत्तीसगढ़ की यात्रा की तथा अपने यात्रा विवरण में उन्होंने छत्तीसगढ़ से संबंधित अनेक तथ्यों का उल्लेख किया था। किसने किया था? तो मिस्टर जेनकिंस ने।
मिस्टर जेनकिंस ने छत्तीसगढ़ में मिस्टर एगेन्यू द्वारा किए गए प्रशासनिक कार्यों की प्रशंसा की थी और उनका विचार था कि योग्यता के अनुसार अपनी पहल पर छत्तीसगढ़ की स्थिति में महत्वपूर्ण एवं नवीनतम परिवर्तन प्रस्तुत किए। किसने किए? मिस्टर कैप्टन एगेन्यू ने। इनके समय प्रमुख विद्रोह हुए, जिसमें था महारसिया का मामला 1818 में, सामंत भारती का विद्रोह था 1819 में, धमधा का गोड़ विद्रोह था 1818 से 1825 और सोना खान का विद्रोह था 1819। परलकोट का विद्रोह भी इन्हीं के शासनकाल में हुआ था 1825 में। ये जो सोना खान का विद्रोह 1819 है, इसका विद्रोह करते थे राम साय बिंझवार। विद्रोह का वीडियो अलग से बना के देखेंगे। इनके में विशेष क्या है तो सर्वाधिक समय तक ब्रिटिश अधीक्षक के पद पर रहे मिस्टर एगेन्यू और 1825 में अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। इस तरह से था मिस्टर एगेन्यू के बारे में। अगला है कैप्टन हंटर, इनका शासनकाल 1825 है। आप देखेंगे कि मिस्टर एगेन्यू के त्याग पत्र देने के पश्चात कैप्टन हंटर छत्तीसगढ़ का ब्रिटिश अधीक्षक नियुक्त किए गए। वे इस पद पर अधिक समय तक नहीं रह पाए और उसके कार्यकाल के कार्यों व घटनाओं की जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। अगला ब्रिटिश अधीक्षक हुए कैप्टन सैंडिस, जिनका कार्यकाल था 1825 से 1828। मिस्टर हंटर के पश्चात नागपुर का सैन्य अधिकारी सैंडिस अधीक्षक नियुक्त किए गए। वे इस पद पर 1825 से 1828 ईस्वी तक कार्यकाल इनका कार्यकाल रहा है। उसके कार्यकाल के प्रमुख निम्नलिखित कार्य हैं। पहला, इन्होंने तो ताहुतदारी प्रथा की शुरुआत की। दूसरा, छत्तीसगढ़ के भूभाग पर हिंदू पंचांग और मुस्लिम पंचांग के स्थान पर ब्रिटिश पंचांग प्रारंभ कराया। दूसरा, इन्होंने अंग्रेजी भाषा को सरकारी कामकाज का माध्यम बनाया। इससे पूर्व इस क्षेत्र में सरकारी कामकाज स्थानीय भाषा में किया जाता था। अगला था छत्तीसगढ़ में संचार के साधनों डाक एवं तार को प्रारंभ किया तथा इसका विकास भी किया था। किसने? सैंडिस ने। फिर देखेंगे कि मिस्टर सैंडिस के शासनकाल में रघुजी तृतीय के मध्य समझौता हुआ था। किनका किनका हुआ था? अंग्रेजों और रघुजी तृतीय के मध्य। इस समझौते के अनु, अनुसार नागपुर जिले का शासन प्रयोग के रूप में रघुजी तृतीय को सौंप दिया गया और नागपुर के अधीनस्थ भागों के शासन में कोई परिवर्तन नहीं किया गया। अगला क्या है? तो बस्तर और करौद जमींदारियों के बीच जो विवाद हुआ था उसका समझौता कराया था कैप्टन सैंडिस ने।
फिर इसमें विशेष क्या है देख लेते हैं। तो इन्होंने लोरमी और तरेंगा नामक दो तालुका का निर्माण करवाया और इसे एगेन्यू के तुलना में अधिक अधिकार प्राप्त थे, अर्थात सैनिक और असैनिक दोनों अधिकार प्राप्त थे। किसको? कैप्टन सैंडिस को। अगला ब्रिटिश अधीक्षक हुए कैप्टन विल्किंसन। इनके प्रशासन काल था अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी। मिस्टर सैंडिस के प्रस्थान के बाद विल्किंसन अधीक्षक बनाए गए। यह लगभग एक वर्ष ही इस पद पर कार्य का निर्वहन किए और इसके कार्यकाल का कोई उल्लेखनीय नहीं दिखता है। अगला ब्रिटिश अधीक्षक हुए कैप्टन क्राफर्ड। 1828 ईस्वी में क्राफर्ड छत्तीसगढ़ के ब्रिटिश अधीक्षक नियुक्त किए गए। अंग्रेजों और भोसले शासक रघुजी तृतीय के मध्य एक नया समझौता हुआ। इस समझौते के अनुसार नागपुर और उसके अधीनस्थ भूभागों को प्रशासन रघुजी तृतीय को सौंप दिया गया। ये देख लिए छत्तीसगढ़ के अंतिम ब्रिटिश अधीक्षक और ब्रिटिश संरक्षण की समाप्ति अर्थात भोसलों को सत्ता वापस किया। किसने? कैप्टन क्राफर्ड ने। इस तरह से था छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश अधीक्षकों के बारे में। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।